Hello students, welcome to Punjab success Mantra. तो जैसा कि इस हफ्ते आपके लिए TARGET PUNJAB PATWARI का बैच स्टार्ट हुआ है और इसमें हम आपके लिए, अगर आप पटवारी का एग्ज़ाम अप्लाई किया है आपने और आप पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, तो ये सेशंस आपको बहुत मदद करेंगे, क्योंकि इन सेशंस में हम वो सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें, वो हर चीज़ आपके साथ डिस्कस करेंगे जो आपके पटवारी के एग्ज़ाम में आ सकती है। और इसीलिए आज रीजनिंग के हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस करने जा रहे हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की पहले सवाल के साथ। तो अगर आप यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उन्होंने आपको बोला कि on what dates of April 2001, कि अप्रैल 2001 की कौन सी तारीख को वेडनेसडे फॉल होगा। ऐसा सा क्वेश्चन ना आपके पंजाब के पेपरों में पहले भी काफी बार आया और इसीलिए इस बार के लिए भी अगर हम देखें तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, क्योंकि बार-बार वो ये क्वेश्चन डाल रहे हैं आपके पेपर में। तो देखिए, आपसे पूछ रहा है कि अप्रैल 2001 की कौन सी तारीख को वेडनेसडे आएगा। आप जो कोडिंग मेथड होता है, या अगर आप देखो दो तरह के कोडिंग मेथड होते हैं, आप जिस कोडिंग मेथड को भी फॉलो करते हो तो आप फर्स्ट अप्रैल 2001 का पता कर लो। पहले तो फर्स्ट अप्रैल 2001 का पता कर लीजिए। तो आप यहाँ पे कोड डालेंगे, अगर पहले तो हम डेट लेते हैं 1, उसके बाद जो एक आपका कोडिंग मेथड होता है 144025036 वाला, उसमें आपका अप्रैल का कोड क्या आता है, जैन 1 फेब 4, ठीक है, मार्च 4 अप्रैल 0। तो अप्रैल का कोड आ गया 0, ठीक है। उसके बाद आपकी ये सेंचुरी कौन सी है, ये कौन सी सदी है, ये है 21वीं सदी। तो 21वीं सदी का कोड होता है 5। 21वीं सदी का पहला साल है, हमने ले लिया 1। और यहाँ पे हमने देखना होता है कि इस सदी में, 21वीं सदी में अभी तक कितने लीप ईयर आ गए हैं। तो ये तो पहला ही साल है, अभी तो पहला लीप ईयर ही नहीं आया, तो वो हमारा 0 ही रहेगा। तो अगर आप इनको ऐड करते हैं 1 प्लस 5 प्लस 1, अगर आप सबको ऐड करते हैं तो ये 7 आ रहा है, 7 आ रहा है। 7 का मतलब होता है सेवेंथ डे ऑफ वीक, जो कि होता है संडे, यानी पहली अप्रैल 2001 का क्या बन रहा है, संडे बन रहा है। तो इसका मतलब अगर इस दिन संडे है, वो तो मांग रहे वेडनेसडे, संडे के 3 दिन बाद वेडनेसडे आता है। तो आप एक चीज देखो, ये पहली तारीख का संडे है, तो पहली तारीख में भी आप 3 दिन जोड़ दो तो तारीख आपकी बनती है 4। तो यानी 4 अप्रैल 2001 को बनता है संडे, जो मुझे कौन से ऑप्शन में दिया है, फोर्थ ऑप्शन में गिवन है। अगला सॉरी वेडनेसडे, ठीक है, वन प्लस थ्री करके चार आता है, तो चार तारीख को बनता है वेडनेसडे। तो चार तारीख का वेडनेसडे है पहला, तो अगला वेडनेसडे कब होगा, उसमें प्लस सेवन कर दो। जब भी आपको बताना है कि अगली बार ये वेडनेसडे कब आएगा तो सीधा प्लस सेवन किया करो। तो चार में प्लस सात करके आपका बनेगा ग्यारह, ग्यारह में प्लस सात करके आपका बनेगा अठारह, अठारह में प्लस सात करके आपका बनेगा पच्चीस, और इसीलिए इसका सही जवाब क्या है, ऑप्शन नंबर बी। तो देखो ये बहुत आसानी से आप कर पाते हैं। बाकी कई स्टूडेंट्स हैं जो डिफरेंट कोडिंग मेथड इस्तेमाल करते हैं। आप जिस भी कोडिंग मेथड से यूज करेंगे, आपको बस ये फर्स्ट अप्रैल 2001 का एक बार निकालना है और उसके बाद आप आगे का क्वेश्चन जो है इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। बाकी अगर आपको जानना है कि वो पूरा कोडिंग मेथड क्या है तो आप हमारे चैनल पंजाब सक्सेस मंत्रा में कैलेंडर का सेशन जो है वो अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। वहां पे आप पूरा कोडिंग सिस्टम सीख सकते हैं कि अगर मुझे किसी भी डेट का वीकडे निकालना है तो वो किस तरीके से हम सॉल्व करते हैं, आपको सेशन मिल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। हाँ जी, ये आपके सामने एक कोडिंग, सॉरी नंबर सीरीज का सवाल है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए। हाँ जी, इसका सही जवाब क्या होगा देखिए। हाँ जी, यहाँ पे देखिए इसका सही जवाब क्या होगा। आपको जो सीरीज दी हुई है, सीरीज में तेजी तो है, देखो ये 202 था, एक नंबर के बाद सीधा 1800 की रेंज जा रही है, और तेजी जब होती है वहां पे मल्टीप्लाई होता है। तो मल्टीप्लाई अगर हो रहा है तो देखते हैं यहाँ पे दो से सात कैसे आएगा, two into three plus one करके, टू थ्री ज़ा सिक्स प्लस वन, आगे सेवन थ्री ज़ा twenty one plus one, twenty two three ज़ा sixty six plus one, sixty seven से दो सौ दो कैसे आएगा, इंटू थ्री प्लस वन, ठीक है, तो आगे भी आपका क्या हो जाएगा, इंटू थ्री प्लस वन। तो दो सौ दो इंटू थ्री अगर आप करते हो तो कितना बना, छह सौ छह, और उसमें अगर आप एक जोड़ोगे तो कितना बनेगा, छह सौ सात, जो कि हमें गिवन है ऑप्शन नंबर सी में। तो इस सवाल का सही जवाब क्या है, ऑप्शन नंबर सी। तो ये इंटू प्लस का रूल जो है ना काफी कॉमन है आपके पेपर में, काफी बार पूछा गया है ये रूल, इसीलिए ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला सवाल अब हम करेंगे किसका, कैलेंडर का। हाँ जी, इसका आंसर क्या होगा।
देखिए इसको ट्राई करके आपको कह रहे हैं कि जोसेफ जो है वो हर पांचवें दिन क्लब जाता है, हर्ष हर चौबीसवें दिन जाता है, सुमित जो है वो हर नौवें दिन जाता है, और सभी के सभी संडे को मिले, मतलब इस फ्रिक्वेंसी से क्लब जाते हैं और मिलते हैं संडे को। तो on which day will all three of them meet again, वो तीनों कब मिलेंगे ये आपसे पूछा जा रहा है। हाँ जी, ये तीनों अब कब मिलेंगे ये आपसे पूछा गया है। हाँ जी, हर पांचवें दिन, हर चौबीसवें दिन और हर नौवें दिन। तो आप क्या लेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे। तो आप देख सकते हैं थ्री से हम ले सकते हैं, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है, और थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो आगे तो कुछ भी नहीं हो पा रहा। तो अब अगर मैं इनको मल्टीप्लाई करूं तो जैसे कि five into eight into three into three, ठीक है, तो फाइव एट ज़ा हो गया फोर्टी, थ्री थ्री ज़ा हो गया नाइन, तो फोर्टी इंटू नाइन हो गया तीन सौ साठ। यानी कि ये सारे जोसेफ, हर्ष और सुमित तीन सौ साठ दिन बाद फिर से मिलेंगे। यानी वो हर पांचवें दिन, दूसरा हर चौबीसवें दिन, तीसरा हर नौवें दिन की फ्रीक्वेंसी से जब जा रहा है तो वो सभी के सभी कब मिलते हैं, संडे को मिलते हैं। फिर अगली बार वो कब मिलेंगे, तीन सौ साठ दिन के बाद। अब तीन सौ साठ दिन बाद कौन सा वीकडे होगा कैसे पता लगेगा, हम इसमें निकाल लेंगे ऑड डे। आपको पता है ना कि ऑड डे का सिस्टम क्या होता है कि हम ऑड डे ऐड करते हैं तो हमें हमारा वीकडे मिल जाएगा। तो इसमें ऑड डे देखते हैं कितने आ रहे हैं, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, रिमाइंडर बचा दस, ठीक है, सेवन वन ज़ा सेवन, रिमाइंडर बचा तीन बाय सात, तो यानी तीन ऑड डे आ रहे हैं। तो मतलब संडे के वीकडे में आप तीन ऑड डे ऐड कर दीजिए, तो संडे प्लस थ्री करके आपका क्या बनता है, वेडनेसडे। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी इसका आंसर है आंसर बी। ओके, चलिए अगला सवाल है आपका डायरेक्शन का। बट आप देख रहे हो कि यहाँ पे आपको सिंबल्स दिए हुए हैं, कई बार सिंबल्स भी पूछ सकते हैं, मुश्किल नहीं होता, बस देख के एक बार आपको डर, डर जरूर लगता है कि ये क्या आ गया, पर जब आप इसको करोगे बिल्कुल वही तरीका है सॉल्व करने का जैसे आप बाकी क्वेश्चंस पहले डायरेक्ट वाले करते थे। तो चलिए इसको सॉल्व करिए। सवाल आपका है कि S is in which direction with respect to Q. हाँ जी, इसको सॉल्व करने की अब आप सब कोशिश करिए।
ओके, तो देखिए हर सिंबल आपको दिया हुआ है, जैसे कि अब ये इक्वेशन का डायग्राम बनेगा, है ना। तो पहले क्या है, और एक और चीज देखो, उसने पूछा S is in which direction with respect to Q, तो इतना भी क्यू बनाना है, इतना ही बनाते हैं, क्यू और एस के बीच में ही बनाते हैं। तो क्यू प्लस आर, प्लस का मतलब क्या है, ये रहा, प्लस का मतलब है नॉर्थ, यानी क्यू जो है वो नॉर्थ में है किसके, आर के। और आर माइनस एस, माइनस का मतलब क्या है, देखिए ये रहा माइनस, माइनस का मतलब है वेस्ट, यानी आर जो है वो वेस्ट में है किसके, एस के। तो इधर हमने बना दिया किसको, एस को बना दिया। तो आप देखो वैसे तो पी से इक्वेशन शुरू हो रही थी, पर जब हमें पी की जरूरत ही नहीं है, हमें क्यों बनाना है, हमें बहुत ध्यान रखना है ऑप्शंस में क्या है, नन ऑफ these तो नहीं है, क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, जिस चीज के बारे में पूछा है उतना ही आंसर चाहिए, एक्स्ट्रा नहीं चाहिए। अगर आप शुरुआत ही क्वेश्चन की डिटेल से करते हो ना, इंफॉर्मेशन से करते हो, बिना देखे कि क्वेश्चन क्या है, बिना देखे कि ऑप्शंस क्या है, आपका टाइम वेस्ट होता है। हमेशा सबसे पहले ये देखा करो क्वेश्चन में पूछा क्या है और ऑप्शन में नन ऑफ these है कि नहीं है, क्योंकि यहाँ पे तो नहीं, बट कई क्वेश्चंस में ऐसा होता है कि नन ऑफ these होने की वजह से पूरा सॉल्व करना पड़ेगा, पर अगर नन ऑफ these ना होता तो थोड़ा सा सॉल्व करके ही आपको मिल जाता है कि कौन सा ऑप्शन आपका आंसर है। बट हमेशा पहले क्वेश्चन और ऑप्शन देख के फिर अपनी इंफॉर्मेशन उठाया करो और उसी तरह से सॉल्व करो जिस क्वेश्चन के बारे में वो बात कर रहा है। तो चलिए यहाँ पे आपसे उसने पूछा S is in which direction with respect to Q, तो एस देखो यहाँ पे है, तो अगर आप क्यू से देखते हो एस किधर आ रहा है, ये कौन सी डायरेक्शन है, ये है साउथ ईस्ट, जो कि आपको गिवन है कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी में। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। हाँ जी, ये है क्लॉक्स का क्वेश्चन। ये फैक्ट है, वैसे तो ये फैक्ट आप सबको पता होना चाहिए क्योंकि ये पेपर में काफी आता है कि इन अ वीक, एक हफ्ते में how many times are the clock, are the hands of a clock at right angles with each other, कि एक तरह से हफ्ते में वो पूछ रहा है कि बताइए कितनी बार राइट एंगल बनेगा। हाँ जी, करिए इसको सॉल्व। इन अ वीक पूछा जा रहा है, मैं रिपीट कर रही हूँ, हो सकता है गलती से आप इसका आंसर मुझे बी ऑप्शन दे दो, ओके, बट बी ऑप्शन नहीं है इसका आंसर, क्योंकि 44 टाइम्स तो देखो इन अ डे होता है, दिन में, पूरे दिन में 90 डिग्री आपकी क्लॉक में 44 टाइम्स बनती है, पर अगर वो इन अ वीक कह रहा है तो आप 44 इंटू सेवन कर दीजिए, हफ्ता मतलब 7 दिन, तो ये आप देख सकते हैं सेवन फोर ट्वेंटी एट और ये प्लस टू करके 30 आ गया, तो आपका जवाब क्या होगा इसका, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 308। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, जिसका मतलब है 308। ओके, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। अब मैं आपको ये रूल तो चलो इंपॉर्टेंट है, बट यही क्वेश्चन मतलब यही फिगर के साथ दो बारह छत्तीस इन्हीं ऑप्शंस के साथ ये सवाल भी आपके एग्जाम में काफी बार रिपीट हुआ है। इसका आंसर बताइए क्या होगा। हाँ जी, दो बारह छत्तीस डैश डेढ़ सौ और फिर टू फिफ्टी टू। आपको ये बताना है कि क्वेश्चन मार्क में क्या आएगा। हाँ जी, करिए इस सवाल को ट्राई। ओके, तो देखो यहाँ पे ना ये टू पता है कैसे आ रहा है, अगर आप वन का स्क्वायर और वन का क्यूब ऐड करते हो तो वन प्लस वन कितना हो गया टू। उसके बाद टू का स्क्वायर कितना होता है चार, टू का क्यूब कितना होता है आठ, चार और आठ को मिलाते हो तो कितना बनता है बारह, ठीक है। उसके बाद थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, नाइन और ट्वेंटी सेवन में ऐड करोगे तो ये कितना होता है छत्तीस, ठीक है। उसके बाद फोर का स्क्वायर, अब हमें इसी का आंसर बताना है जहां फोर चलेगा। फोर का स्क्वायर जो कि सोलह है, फोर का क्यूब जो कि सिक्सटी फोर है, इनको अगर आप ऐड करते हैं तो आपका जवाब कितना आता है एट्टी। तो यानी इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री। आगे वेरीफाई करना है तो आप देख सकते हो फाइव का स्क्वायर होता है एक सौ पच्चीस और फाइव का क्यूब होता है पच्चीस, जिनको ऐड करके डेढ़ सौ बनता है। इसी तरह से आपका छह का स्क्वायर होगा, आप सॉरी छह का क्यूब होगा दो सौ सोलह और छह का स्क्वायर होगा छत्तीस, इनको ऐड करते हो तो टू फिफ्टी टू बनता है। तो आंसर आपका क्या होगा इसका ऑप्शन नंबर थर्ड। ओके, सही जवाब इसका है थर्ड ऑप्शन। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो जिन बच्चों ने काफी टाइम से तैयारी स्टार्ट कर रखी है उनको तो इसका आंसर ही रट रखा है कि उनको पता है कि इसका आंसर एट्टी है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपका है कोडिंग डिकोडिंग का सवाल। इसको ट्राई करिए अब आप सब। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका जो है वो कोडिंग डिकोडिंग का है, ये वाला अब आप सबने ट्राई करना है। हाँ जी, देखिए आपको यहाँ पे उसने माइंड का आंसर दिया one zero six one one one. एक बार इनकी जरा पोजीशंस लिख के देखो।
एम होता है थर्टीन, आई होता है नाइन, एन होता है फोर्टीन और डी होता है फोर। थर्टीन से टेन देखो ये बन रहा है माइनस थ्री करके, नाइन से सिक्स आपका बन रहा है माइनस थ्री करके, फोर्टीन से इलेवन आपका बन रहा है कैसे माइनस थ्री करके, और फोर से वन कैसे बन रहा है माइनस थ्री। यानी पोजीशंस में आप क्या कर रहे हैं माइनस थ्री कर रहे हैं और आपको आपका आंसर जो है वो मिल जाएगा। इसके बाद आपको इसी तरह से रैंप में भी यही रूल लग रहा है। आर एटीन होता है minus three fifteen, A one होता है माइनस थ्री, मतलब पीछे वापस ए टू जेड आपकी स्टार्ट हो गई तो चौबीस, एम थर्टीन होता है minus three ten, P sixteen होता है तो माइनस थ्री थर्टीन। तो अब आपको सॉल्व करना है मील को, तो एम आपका थर्टीन है, ई आपका फाइव है, ए वन है, एल बारह है। माइनस थ्री करोगे तो टेन। देखो ऑप्शन में नन ऑफ दीज नहीं है, साथ साथ आप सॉल्व कर सकते हैं। टेन सिर्फ इन दोनों ऑप्शंस में आ रहा है तो सेकंड और फोर्थ आपका गलत हो गया। ठीक है, फाइव में माइनस थ्री करते हो तो कितना आता है टू। अच्छा एक और चीज देखो, अब अब जब आपके दो ऑप्शन ही बचे हैं ना, आप इनको कंपेयर ही कर लो। ये देखो one zero two two four, one zero two two four तो दोनों में ही सेम है, तो हम इसको सॉल्व ही क्यों करते हैं, हम टाइम वेस्ट ही करेंगे। ई और ए को सॉल्व करके सीधा लास्ट वाला सॉल्व कर लो। तो बारह में अगर आप माइनस थ्री करते हैं तो कितना आता है नाइन, और नाइन आपको किस ऑप्शन में मिल रहा है, सिर्फ एक ही ऑप्शन में, जो कि है ऑप्शन नंबर थर्ड। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री। उम्मीद है कि आप समझ पा रहे हो कि किस तरह से हमें ऑप्शंस की मदद से हम अपना टाइम जो है वो बचा सकते हैं। ओके, अगला सवाल, इसको ट्राई करिए अब आप सब। हाँ जी, इसको सॉल्व करने की अब आपने कोशिश करनी है, ये किस तरह से होगा। हाँ जी, ये देखिए कैसे सॉल्व हो रहा है। मिसिंग नंबर आपको बताना है, क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा ये आपको बताना है। तो देखो थ्री से नाइन्टी कैसे आ रहा है, इंटू थर्टी करके, नाइन से एट्टी वन कैसे आ रहा है, नाइन का स्क्वायर करके। अब देखो यहाँ पे वही चीज अगर मैं अप्लाई करूं, फोर में हम क्या करेंगे इंटू थर्टी और सोलह में हम क्या करेंगे सोलह का स्क्वायर। तो फोर में इंटू थर्टी करके आपका एक सौ बीस बनता है, जो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में है, तो ये दोनों तो हो गए गलत। सिक्सटीन का स्क्वायर होगा टू फिफ्टी सिक्स, तो आंसर इसका क्या होगा ऑप्शन नंबर वन। इसका सही जवाब है फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, तो आपने देखा कि हमें साफ साफ एग्जाम्पल दिया हुआ है, एग्जाम्पल को समझिए तभी आपको समझ आएगा कि क्वेश्चन हमने सॉल्व किस तरह से करना है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ, जो कि है कैलेंडर का। हाँ जी, अब इसको आप ट्राई करिए और देखिए इसका सही जवाब क्या है।
हाँ जी, हाँ जी बच्चे, अगला सवाल देखिए, ये आप किस तरह से करेंगे। हाँ जी, उसने आपको बोला कि इफ इन अ मंथ, एक महीने में अगर 12 तारीख फॉल्स ऑन द डे, अगर 12 तारीख उस दिन आ रही है जो कि दो दिन वेडनेसडे के आफ्टर है, तो आप वैसे देखो टू डेज आफ्टर वेडनेसडे कौन सा दिन होता है, फ्राइडे। वेडनेसडे के दो दिन बाद आता है फ्राइडे। तो वो कह रहे हैं कि 12 तारीख पड़ रही है फ्राइडे को। एक तरह से वो आपको सिंपल भाषा में ये कहना चाहता है, पर क्योंकि रीजनिंग है देखो सिंपल भाषा तो वो यूज नहीं करेगा, है ना, आपको पूरी तरह से उलझाएगा भाषा में ही, लैंग्वेज में ही पूरी तरह से उलझाने की कोशिश करी जाती है रीजनिंग में, ठीक है। हम बच्चे कई बार कहते हैं मैम वो सीधी तरह क्यों नहीं बताते क्वेश्चन, तो सीधी तरह अगर वो बता रहे हैं तो फिर रीजनिंग यानी आपकी इंटेलिजेंस कैसे देखेंगे। तो यही है कि घुमा फिरा के उसने आपसे बातें पूछनी है और आपने उस चीज को समझना है। तो चलिए 12 तारीख का फ्राइडे है, तो आपसे वो पूछ रहा है कि then which day will fall on the twenty eighth of the same month, उसी महीने की 28 तारीख को कौन सा दिन पड़ता है ये आपको बताना है। तो आप ऐसे ही देख लो, 28 में से अगर आप माइनस बारह करते हो, मैं ये क्यों कर रही हूँ, क्योंकि हमें देखो निकालने हैं और डे, मुझे देखना है यहाँ से यहाँ तक जो जितने दिन बाद आप आए, कितने दिन पड़ रहे हैं, 12 में कितना जोड़ के 28 बनता है, तो आप बस 28 में से 12 घटा लो तो ये आपका बनता है 16, यानी 16 दिन बाद। तो 16 दिनों में कितने ऑड डे होते हैं ये आपको देखना है। तो 16 दिनों में अगर आप इसको 7 से डिवाइड करते हैं तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन है ना, तो 2 दिन बच रहे हैं, ऑड डे बच रहे हैं 2, तो फ्राइडे में प्लस टू कर लीजिए, जिससे कि आपको आपका आंसर जो है वो मिल जाएगा, जो कि क्या बनता है, संडे बनता है। तो आंसर आपका यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि संडे, क्योंकि सिंपल सी बात है, हमें यहाँ पे बस ऑड डेज जोड़ने थे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। उसने ये आपको एक तरह से वो रॉन्ग नंबर बताना है, इनमें कौन सा है। Identify the number that does not belong to the following series. ठीक है, तो यहाँ पे एक सीरीज है और आपको बताना है कि इनमें कौन सा नंबर गलत है। करिए इसको सॉल्व करने की कोशिश। हाँ जी, देखिए यहाँ पर उसने जैसे कि बोला आपको ये मा-, one positive negative positive negative positive negative positive negative ऐसे चल रहा है, ठीक है, और 3 टाइम्स होता जा रहा है। 1 का इंटू 3 करोगे 3 into 3 9 into 3 27 into 3 81 into 3 243 into 3 729। पर अगर आप 729 इंटू 3 करते हो लास्ट में आप खुद ही देख लो 7 आता है, तो ये लास्ट में 3 आ रहा है, तो यही गलत है। ये इंटू 3 करके 2183 तो आ ही नहीं सकता, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, यानी गलत नंबर इसमें कौन सा है, माइनस टू वन एट थ्री। मतलब आपको इवन की मल्टीप्लाई करने की भी जरूरत नहीं है कि क्या नंबर है, लास्ट डिजिट से ही समझ आ रहा है, क्योंकि इसमें इंटू 3 करके लास्ट में तो 7 आएगा ना, इसके लास्ट में 3 आ रहा है, तो आपका आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर 1। चलिए अगला सवाल है कोडिंग डिकोडिंग का, इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए अब आप सब। हाँ जी, आपको जो वर्ड गिवन है वो है इक्वेशन, जो कि रिलेटेड है Z F J V M L R G. Equation का ये मतलब है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको समझना है ये सॉल्व कैसे हुआ, और उसी तरह से फिर आप सॉल्व करोगे किसको, पर्सनल को। ओके, तो देखिए ई और वी का लिंक है, कैसे ये पेयर बन रहे हैं। देखो शुरू के चार रिवर्स होके पेयर बन रहे हैं। ईवी का पेयर बना, क्यूजे का पेयर बना, यूएफ का पेयर बना, एजेड का पेयर बना, टीजी का पेयर, आईआर का पेयर, ओएल का पेयर, एनएम का पेयर। तब अगर हमें सॉल्व करना है पर्सनल को, तो इसमें भी आपने यही चीज करनी है जो हमें एग्जाम्पल में समझ आ रही है कि आपने इस वर्ड को आधा करना है और बाकी मतलब हमने हाफ करने के बाद दोनों हाफ को रिवर्स करना है और पेयर लिखने हैं। तो चलिए ऑप्शन की मदद ले सकते हैं, नन ऑफ these नहीं है तो ऐसे ही देख लेते हैं। एस के साथ एच का पेयर बनेगा। देखो और क्या सॉल्व करोगे, ये देखो एक ही ऑप्शन है, एक ही ऑप्शन है जिसमें एच आर है। तो हमें एस के साथ इक्विडिस्टेंट पेयर ही किसका बनता है, एच का। आगे कुछ सॉल्व करना ही नहीं पड़ा। पर अगर आप इन चीज़ों को फॉलो नहीं करते, ये जो सेशंस में आप सीखते हैं या अगर आप सेशंस ही नहीं लगाते हैं तो आपको ये हिंट्स भी नहीं मिलेंगे। आप खुद सोचो, नहीं तो पूरा सॉल्व करने में कितना टाइम लगता है और एक अल्फ़ाबेट से आंसर पता करने में कितना टाइम लगता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन। बाकी मैं आपको वैसे करके दिखा देती हूँ। आर के साथ आई का पेयर, ई के साथ वी का पेयर, पी के साथ के का पेयर, इसको रिवर्स करते हो तो एल के साथ ओ, ए के साथ जेड, एन के साथ एम, ओ के साथ एल। तो ये आपका जवाब है। ओके, तो इस तरह से आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ जो कि है ब्लड रिलेशन का। इसका आंसर देखिए क्या होगा। हाँ जी, ये देखिए, इसमें आपको बोला जा रहा है पहले तो कि ए जो है वो फादर है किसका, एक्स का। ठीक है, ए पहले तो उसने बोल दिया फादर, किसका फादर, एक्स का फादर। उसके बाद B is mother of Y, B Y तो दोनों ही नहीं है। Sister of X and Z is Y, sister of X जो है वो वाई है, ठीक है, सिस्टर ऑफ एक्स जो है वो वाई है और जेड की भी सिस्टर है, तो मतलब जेड और एक्स और वाई तीनों हो गए सिबलिंग्स। तो ऊपर दिया हुआ था B is mother of Y, तो बी अगर मदर है वाई की तो हमने बी को इस तरह से बना दिया, तो ये डायग्राम बन रहा है। तो उसने आपसे पूछा कि which of the following statements is definitely not true, मतलब इम्पॉसिबल वाली कौन सी है, कौन सी है जो बिल्कुल ही गलत है, निश्चित रूप से गलत है। तो पहले आपको कह रहे हैं कि B is the wife of A, B is the wife of A तो सही है, गलत नहीं है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। अब ये, ये भी पेपर में ऐसी चीज बहुत होती है, ध्यान नहीं जाता, नॉट ट्रू पूछ रहा है, हम सोचते हैं सही क्या है, ये पूछ रहा है, पहले ऑप्शन में जो दिया होता है वो बाय चांस सही होता है, इसको टिक करके आगे बढ़ते हो। शॉर्टकट मारना है पर शॉर्टकट पढ़ने में नहीं मारना, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ा करो, शॉर्टकट सिर्फ क्वेश्चन को सॉल्व करने में लगता है, ठीक है। तो हम शॉर्टकट क्या करते हैं, सॉल्व पूरा कंसेप्ट लगा के कर रहे हैं और क्वेश्चन में क्या कर रहे हैं, क्वेश्चन को पढ़ने में शॉर्टकट लगा दिया कि आधा पढ़ा आधा समझ लिया खुद ही, जबकि बाकी आधा जो आप समझ रहे हो वो कुछ और है, जो लिखा है वो कुछ और है। क्वेश्चन ढंग से पढ़ा करो और आंसर जो है वो मार्क कर रहे हो, उसके बीच में जो कंसेप्ट लगा रहे हो ना वहां पे ट्रिक्स लगने चाहिए, ठीक है। चलो तो फर्स्ट वाला तो सही है, गलत है, इस वजह से हमारा आंसर क्योंकि चाहिए गलत कौन सा है। B has one daughter, B की एक डॉटर है, इन दोनों का जेंडर नहीं पता, तो मतलब B has one daughter possibly false भी हो सकता है, पॉसिबली ट्रू भी हो सकता है, डेफिनेट नहीं है, डाउटफुल है। Y is the son of A, वो कह रहा है कि वाई सन है, ये डेफिनेटली फॉल्स है क्योंकि वाई तो डॉटर है, मेल हो ही नहीं सकता वाई, वाई तो फीमेल है, तो आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, कैलेंडर का सवाल है ये, इसमें आपसे पूछ रहा हूँ और ये भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए। देखिए हर क्वेश्चन आपके पेपर के फोकस से ही आपके साथ डिस्कस हो रहा है, ताकि इन क्वेश्चंस को करके आपको पेपर में लगे ये सब तो हमने कर रखा है। तो चलिए, year next to 2005 will have the same calendar as that of the year 2005, कि 2005 का कैलेंडर वापस से कब रिपीट होगा, ठीक है, ये सवाल है आपका और इसका जवाब अब आपको बताना है कि 2005 का कैलेंडर फिर से कब रिपीट होगा। तो ये देखिए ट्राई करके, हाँ जी, इसका आंसर क्या होगा?
ओके, तो देखो 2005 का कैलेंडर रिपीट कब होगा, ये देखो 2005 जो है वो लीप ईयर से अगला साल है। आपको मैं यहाँ एक बात बताना चाहूंगी कि जो लीप ईयर का नेक्स्ट ईयर होता है, लीप ईयर तो आपका कौन सा था 2004, तो लीप ईयर का जो नेक्स्ट ईयर होता है वो कब रिपीट होता है? आफ्टर 6 इयर्स। ये फैक्ट हमेशा याद रखना और इसी को लगा के कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। वैसे तो तरीका कंसेप्ट के हिसाब से क्या है कि आप 5 से 16 में देख रहे हो कितने ऑड डेज आ रहे हैं, 5 से 22 में देख रहे हो कितने ऑड डेज आ रहे हैं, और जहां पे ऑड डेज आपके 7, 14 या 21 आ रहे हैं, यानी कि जिसमें ऑड डेज, जहां पे आपके ऑड डेज जो है वो 0 हो सकते हैं वहां कैलेंडर रिपीट होगा। ये तो है कंसेप्ट, पर हम जब हमारे पास एक ट्रिक है हम क्यों लगाएं कंसेप्ट, ठीक है। बट ये नहीं कि कंसेप्ट कभी समझना नहीं है, कंसेप्ट जरूर समझना है जब आप सिलेबस कंप्लीट करते हैं, ठीक है। डायरेक्टली अगर आप सोचो हम ट्रिक्स ही करें वो चीज़ भी गलत है, कंसेप्ट भी आना चाहिए, बट पेपर में ट्रिक्स को इस्तेमाल किया करो। तो ये हमारा सिंपल सा क्वेश्चन था, 2005 में प्लस 6 करना है तो आंसर आ गया 2011, जो कि हमें गिवन है ऑप्शन नंबर सी में। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है फाइंड द मिसिंग टर्म का। इसमें आपको एक सीरीज गिवन है और आपको पूछा जा रहा है इसके बाद क्या होगा। हाँ जी, ये वाला सॉल्व करिए अब आप सब। हाँ जी, इसका आंसर देखिए क्या होगा, जल्दी से सॉल्व करिए। ओके, सो 9 से 27 कैसे आ रहा है, इंटू 3 करके। 27 से 31 कैसे आ रहा है, प्लस 4 करके। 31 से 155 कैसे आ रहा है, इंटू 5 करके। 155 से 161 कैसे आ रहा है, प्लस 6 करके। आगे आपका होगा इंटू 7, ठीक है, और आगे आपका क्या होगा, प्लस 8। तो बस 1127 में आपने 8 जोड़ना है, जिससे कि आपको आपका आंसर मिल रहा है जो कि है ऑप्शन नंबर बी। तो आप देख सकते हैं कि हम यहाँ पे सीरीज देख रहे हैं, बड़ा नंबर भी आ रहा है, पर जैसे 27 से 31 तो बहुत ही छोटा है, मल्टीप्लाई करके तो हो नहीं सकता। तो कभी अगर आपको ऐसा लगे ना तेजी भी हो रही है बीच में, कहीं कहीं स्पीड स्लो भी हो रही है, यानी मल्टीप्लाई और प्लस आप एक साथ यहाँ पे यूज करने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। ये आपका है नंबर सीरीज का क्वेश्चन, इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए।
देखिए यहाँ तो आपकी सीरीज की स्पीड ही बहुत स्लो है, तो बहुत स्लो स्पीड है। देखते हैं टू से थ्री कैसे आता है, प्लस वन करके, थ्री से थ्री कैसे आता है, इंटू वन करके, है ना। तीन से पांच कैसे आता है, प्लस टू करके, पांच से दस कैसे आता है, इंटू टू करके, दस से तेरह का प्लस थ्री करके। तो मतलब plus one into one plus two into two plus three, तो आगे होगा इंटू थ्री, तो थर्टीन इंटू थ्री आपका कितना होगा, थर्टी नाइन, यानी इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। और रूल भी हम समझ चुके हैं, इंटू थ्री करके थर्टी नाइन आया, फिर प्लस फोर होगा और फिर इंटू फोर होगा और आगे प्लस फाइव और फिर इंटू फाइव। ये आपका रूल था इस क्वेश्चन में। उम्मीद है आप सबको क्लियर हो चुका है और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। ओके, चलो अगला सवाल अब हम डिस्कस करेंगे जो कि है कोडिंग डिकोडिंग का। इस तरह का क्वेश्चन भी आपके पेपर में बहुत बार आया है, आ भी सकता है आगे, ठीक है, आ भी क्या सकता है, मतलब आएगा, ये तो आप डा-, अ, सोचो भी मत कि हो सकता है, ये तो आएंगे। आज मैं जितने भी आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस करी हूँ ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आपको एक कोडिंग सिस्टम में एक इंफॉर्मेशन दी हुई है, उसको आपने समझना है और फिर आपसे पूछा जा रहा है what is the code for has, कि हैज वर्ड का कोड क्या होगा। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि the cat is beautiful, the dog is brown and the dog has the cat. इसमें देखो हैज का है, द कैट इज ब्यूटीफुल में तो नहीं है, द डॉग इज ब्राउन में भी नहीं है, यहाँ पे दिया हुआ है has word, the dog has the cat. तो अब यहाँ पे देखो इन कोड्स में से अगर आप देखो हैज का कोड क्या होगा, इनमें से हैज का कोड क्या होगा, तो देखो जैसे कि हैज वर्ड मुझे एक ही बार दिया हुआ है तो हैज का कोड भी मुझे एक ही बार दिया होगा। तो ये चीज आपकी कहाँ हो रही है, देखो ये यहाँ पे एक एक करके चेक करते हैं। पहले तो ये देखिए पी यू एस ऊपर कहीं दिख रहा है, ये देखो पी यू एस तो यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये तो कॉमन है, मुझे तो अनकॉमन कोड चाहिए। नेक्स्ट आपका है D I am, D I am कहीं पे है, चेक करिए ऊपर। तो चलिए डी आई एम देखो ये रहा, ये भी नहीं हो सकता। बी आर ओ ये रहा, ये भी नहीं हो सकता। पी यू एस तो अभी हमने देखा था, एक सी यू एस ही बचता है और ऊपर अगर मैं कहीं चेक करूं सी यू एस दिया भी नहीं है। तो यानी जिस तरह से हैज वर्ड एक ही बार दिया है उसी तरह से सी यू एस जो कोड है वो भी आपको एक ही बार दिया है और इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ओके, अगला सवाल कुछ ऐसा सा ही है, बस यहाँ पे उन्होंने लैंग्वेज की जगह आपको डिजिट्स दे दी है। हाँ जी, इसका आंसर देखिए क्या होगा। हाँ जी, आपसे पूछ रहा है which digit stands for leaves in that code. Leaves का कोड पूछ रहा है, तो पहले तो लीव्स को ढूंढो। ये रहा लीव्स, आगे ग्रीन इज गुड है, दे आर प्लेइंग है, तो लीव्स मुझे एक ही बार दिया है, तो कौन से डिजिट है जो एक ही बार दी है? फोर सिक्स सेवन में से फोर तो देखो दो बार दिख रहा है, ये नहीं हो सकता। सिक्स भी हमें दो बार दिख रहा है, ये नहीं हो सकता। तो एक ही ऑप्शन बचता है जो कि है सेवन, यानी ऑप्शन नंबर सी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला सवाल। हाँ जी, अगला सवाल अब आप सबने ट्राई करना है, इसका आंसर क्या होगा? देखिए ये तो बहुत आसान है, मुझे लगता है अब तक तो आप सबने कर ही लिया होगा। फोर्टीन से सिक्सटीन कैसे आ रहा है, प्लस टू करके, या ये कह लो नेक्स्ट इवन नंबर है, तो बाईस में भी प्लस टू कर दो तो कितना आ गया, चौबीस। कई बार होता क्या पेपर में इतना आसान सवाल आ जाता है पर हम श-, मान नहीं पाते, ये आसान है, कुछ ना कुछ तो होगा जो मुझे दिख नहीं रहा, हम ऐसे कई बार सोचने लग जाते हैं। तो आसान, इतना आसान सवाल भी आपको पेपर में मिल सकता है, ठीक है। इतना हम सस्पिशियस ना होए तो सही, सही रहता है, क्योंकि पेपर में अगर आप ऐसे एक क्वेश्चन मुश्किल को आसान समझो, आसान को मुश्किल समझो, वहीं पे सारी प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो आंसर आपका होगा इसका ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला सवाल है डाइस का। डाइस का क्वेश्चन है आपके सामने, इसको अब आप सब ट्राई करेंगे, कंसेप्ट से तो कर ही लेंगे बट ट्रिक से हम देखते हैं, अभी मैं बताऊंगी और देखते हैं आप में से किस किस ने वो ट्रिक लगा के सॉल्व किया है। आंसर बताइए इसका क्या होगा, चेक करिए। ओके, सो उसने बोला चार पोजीशंस दी हुई हैं आपको डाइस की, ठीक है। Which number is one on the, sorry one नहीं है, on the opposite, on the face opposite to six. यहाँ पे ना कोई कंसेप्ट की जरूरत नहीं है, सिंपल सी बात है कि अगर कोई दो फेस एक दूसरे के ऑपोजिट है तो वो एडजेसेंट नहीं हो सकते। जो ऑपोजिट है वो एडजेसेंट नहीं हो सकता, जो एडजेसेंट है वो ऑपोजिट नहीं हो सकता। इन चीजों को आपने फॉलो करना है, ठीक है। तो अब अगर वो छह के ऑपोजिट पूछ रहा है तो आप बस ऊपर देखो कि छह के एडजेसेंट कौन कौन आ रहा है। तो छह के एडजेसेंट कौन कौन है, देखो ये तीन है, ये दो है, तो तीन और दो छह के ऑपोजिट तो हो ही नहीं सकते, ये तो साथ में है। तो आपने तीन और दो तो कर दिया गलत, यानी आंसर ए है या डी है। अगले ऑप्शन में देखो छह के साथ कौन है, दो और चार, तो चार भी साथ में दिया हुआ है, चार उसके ऑपोजिट हो ही नहीं सकता, और कुछ आपको देखने की जरूरत ही नहीं थी। दो सेकंड में आपको आपका आंसर मिल रहा है जो कि है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वन। ओके, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला सवाल आपका है लेटर सीरीज का, इसको अब आपने ट्राई करना है, इसमें आपका आंसर क्या होगा, कोशिश करिए इसको जल्दी से सॉल्व करने की।
देखिए आप सीरीज में इतना तो समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पे ना अल्फाबेट्स बढ़ते जा रहे हैं। तो जैसे कि एम एन ओ, यहाँ से अगर मैं इसको तोड़ूं, उसके बाद एन ओ पी क्यू यहाँ से तोड़ दिया, O P Q R S यहाँ से तोड़ दिया, मतलब ये तीन अल्फाबेट्स, ये चार, ये पांच, तो आगे छह तक लिखना है, मतलब आगे हमें सीक्वेंस में छह अल्फाबेट्स लिखने हैं। और मैं शुरू किससे कर रही हूँ, देखो ये एम है, ये एन है, ये ओ है, तो इधर आएगा पी, मतलब मुझे पी से शुरू करना है। आगे तो कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन में ही देख लो, पी वाला तो एक ही ऑप्शन है जो कि है ऑप्शन नंबर सी। तो वैसे क्या बनेगा, P Q R S T U, फिर आगे खत्म हो जाएगा, फिर क्यू से आगे सात बार हमें लिखना होगा। ये आपका क्वेश्चन था लेटर सीरीज का, और उस हिसाब से आपका आंसर जो आ रहा है वो है option number C. Okay, next question एक छोटी सी पजल है, कई बार आपसे बहुत छोटी पजल भी पूछी जा सकती है, और इसको तो देखो, चलो एक बार ट्राई करिए आप सब, फिर मैं आपको बताऊंगी हम इसको कैसे कर सकते हैं। हाँ जी, देखो हम इन सेशंस में कोशिश कर रहे हैं आपको ये बताने की कि ये क्वेश्चन बिना सॉल्व किए कैसे हो सकता है। सॉल्व करके तो आपने सिलेबस जब पूरे किए थे तब सब समझ लिया था। ओके, हाँ जी, आपको जो नाम दिए हुए हैं वो क्या है, डब्ल्यू, एक्स, वाई और जेड, और आपसे बस इतना पूछा जा रहा है कि शॉर्टेस्ट कौन है। आप बस कैंसिल करते जाओ, कोई जरूरत नहीं है सॉल्व करने की। उसने बोला W is shorter than X, तो एक्स तो शॉर्टेस्ट हो ही नहीं सकता क्योंकि एक्स से छोटा डब्ल्यू है, but taller than Y. But के बाद जो इंफॉर्मेशन है ये किसके बारे में है, डब्ल्यू के बारे में, कि डब्ल्यू बड़ा है, अगर वो किसी से भी बड़ा है तो शॉर्टेस्ट नहीं हो सकता। तो डब्ल्यू बड़ा है किससे, वाई से, और फिर Y who is shorter than Z, Y छोटा है जेड से, तो मतलब जेड भी शॉर्टेस्ट नहीं हो सकता, तो एक ही पर्सन बच रहा है जो कि कौन है, वाई, और वो हमें गिवन है किसमें, ऑप्शन नंबर सी में। तो ये आप देख सकते हैं बिना पजल को सॉल्व किए हमने इस सवाल का जवाब जो है वो कर लिया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है मैथमेटिकल ऑपरेशंस का, जिसमें आपको ये सारे बॉडमास का ही रूल लगाना होता है, जिसमें कि बॉडमास में पहले बी का मतलब होता है ब्रैकेट, ओ का मतलब ऑफ, फिर आप डिवाइड करते हैं, फिर मल्टीप्लाई करते हैं, फिर ऐड करते हैं और फिर सब्ट्रैक्ट करते हैं। हाँ जी, अब इसमें देखिए आपको बस पुट करना है, जैसे कि सी का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई, तो हमने मल्टीप्लाई लिख दिया। ए का मतलब है प्लस, तो हमने यहाँ प्लस लिख दिया, और बी का मतलब क्या है, माइनस, तो हमने माइनस लिख दिया। तो अगर आप पहले तो ब्रैकेट ही सॉल्व करोगे, टेन इंटू फोर हो जाएगा फोर्टी, फोर इंटू फोर हो जाएगा सिक्सटीन, तो चालीस प्लस सोलह माइनस छः, ये आपको सॉल्व करना है। अब देखो ऑप्शन में 50 दिया हुआ है, उनको पता है आप क्या गलती करेंगे, है ना। आप क्या करोगे, 16 माइनस सिक्स दस, दस प्लस चालीस पचास, जो कि गलत है। देखो यहाँ पे पहले ऐड करते हैं, बॉडमास में पहले ऐड करते हैं, तो ऐड ये होगा 40 प्लस 16, तो ये 56 हो गया, फिर सब्ट्रैक्ट होता है लास्ट में, ठीक है। तो सच्ची आपका सही आ रहा है, वैसे तो बाय चांस सही आ रहा है, तो 56 माइनस सिक्स आपका हो जाएगा कितना, बी ऑप्शन, यानी 50। ओके, तो इसी के साथ आपका आज का सेशन ओवर होता है। इसी तरह से हम डेली आपसे मिलेंगे, अलग-अलग सब्जेक्ट्स आपके डेली रहेंगे जिनमें हम ऐसे ही आपके फोकस्ड क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो आपके पटवारी के पेपर में आ सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप सबको आज का सेशन जो है वो क्लियर हो चुका है। और अगर आपने आज फर्स्ट डे है आपका तो और अभी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपको आज का सेशन पसंद आया तो लाइक भी करिए, शेयर भी करिए और साथ-साथ कमेंट भी करिए। Thank you so much.